Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening to all of you and a most welcome to my YouTube channel. So dear learners, आज की क्लास में हम यूनिट फर्स्ट स्टार्ट कर रहे हैं। यूनिट फर्स्ट का फर्स्ट सब यूनिट कर रहे हैं हम, जिसमें हम meaning and concept of geography को कवर करेंगे। ओके, इसमें हम Geography क्या है इसका एक कंप्लीट एक डिटेल मीनिंग देखेंगे और अलग-अलग जियोग्राफर्स के अकॉर्डिंग उन्होंने कैसे कैसे Geography को डिफाइन किया, उनका क्या-क्या डेफिनेशन रहा Geography में, ये सारी चीज़ें हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे। ओके, सो जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा वो हम नेचर और स्कोप को उसमें डिस्कस करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं meaning and concept of Geography. Okay, तो मीनिंग ऑफ Geography जो है वो करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, इससे पहले भी आपने, अ, Geography का डेफिनेशन पढ़ा होगा, मीनिंग पढ़ा होगा। आप इलेवन ट्वेल्थ में मोस्टली जो बच्चे हैं वो Geography पढ़ के आए हैं, उनको पता होगा। आप एक सिंपल सा, एक सिंपल सा मीनिंग पढ़ते आए हैं कि Geography हम स्टडी ऑफ अर्थ को बोलते हैं, Geography हम description of the earth surface को बोलते हैं। ये चीज़ आप पढ़ के आए हैं, लेकिन ये जो है ये Geography को एक कम्प्लीटली मतलब डिफाइन नहीं करता है, एक कंप्लीट डेफिनेशन नहीं है Geography का। तो आज जो मैं आपको एक कंप्लीट मीनिंग बताऊंगी उससे आप ये चीज़ भी अंडरस्टैंड करोगे कि Geography जो है इतना वास्ट सब्जेक्ट क्यों है, या आप मीनिंग में ही समझ जाओगे कि इतना वास्ट सब्जेक्ट कैसी है ये। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। पहले तो हम इसका कंप्लीट मीनिंग देखेंगे, उसके बाद हम इसका डेफिनेशंस देखेंगे अलग-अलग जियोग्राफर्स के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो Geography की अगर बात की जाए तो Geography हम किसे कहते हैं? Study of the diverse environment, places and space of the earth surface and their interactions. इस चीज़ को आप अच्छे से समझना। ठीक है, Geography हम कहते हैं कि जो भी हमारा मतलब अर्थ की सरफेस के ऊपर की बात हो रही है, जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही कि Geography जो है वो हम अर्थ की सरफेस को लेके बात करते हैं और अर्थ के इंटीरियर को लेके जो मतलब पढ़ा जाता है वो हम एक अलग ब्रांच है अर्थ साइंसेज का, जिसको हम जियोलॉजी कहते हैं, अगर आपको याद हो। ठीक है, जियोलॉजी ये जो है ये अर्थ के इंटीरियर को लेके बात करता है, बट Geography अर्थ की सरफेस को लेके बात करता है। ठीक है, रिलेट ये दोनों एक दूसरे से करते हैं, लेकिन एक इंटीरियर को लेके बात करते हैं, एक सरफेस को लेके बात करता है। तो अभी जो मैं आपको बता रही हूँ ये सरफेस के बारे में बात हो रही है। ठीक है, ये अर्थ के सरफेस के बारे में बात हो रही है। तो अर्थ के सरफेस पे you know हम जहाँ पे रहते हैं, हमारा जो सराउंडिंग एरिया है, यहाँ पे हमें इन्वायरमेंट देखने को मिलता है, you know places है जहाँ पे हम रहते हैं और हमारा स्पेस भी है। ठीक है, देखिए अर्थ की सरफेस पे जो हमारा इन्वायरमेंट है, जो प्लेसेस हैं, जो स्पेस है, इनकी जब हम स्टडी करते हैं, इन सब चीज़ों के बीच में जब हम इंट्रैक्शन को देखते हैं कि ये कैसे इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, उसको हम क्या कहते हैं, Geography कहते हैं। मतलब अर्थ की सरफेस की सिर्फ ये नहीं कि अर्थ की सरफेस की स्टडी करेंगे, सरफेस में भी क्या-क्या चीज़ें आती हैं, हमारा इन्वायरमेंट आ गया, ऑल द फिजिकल फीचर्स जिसको हम प्लेसेस, अभी मैं आपको नेक्स्ट डिटेल में बताऊंगी, हमारा यूनिवर्स आ जाता है, हमारा स्पेस आ जाता है। जब हम इनकी स्टडी करते हैं और ये आपस में इंटरेक्ट कैसे करते हैं, हमारा इन्वायरमेंट प्लेसेस के साथ कैसे इंटरेक्ट करता है, हमारी प्लेसेस स्पेस के साथ कैसे इंटरेक्ट करती है, इनके इंटरेक्शन को भी हम क्या कहते हैं कि ये भी क्या है, इसको हम Geography कहते हैं। मतलब इस कंप्लीट इसको स्टडी करने को ही हम Geography कहेंगे, ठीक है। तो जो वर्ड Geography है ये डिराइव्ड हुआ हुआ है टू ग्रीक वर्ड से, एक हमारा आता है जियो और नेक्स्ट हमारा आता है ग्राफी, ठीक है। सिंपल सा मीनिंग है, जियो हम बोलते हैं अर्थ को, किसको हम बोलते हैं जियो, अर्थ को, ठीक है। और ग्राफी जो है ये हम बोलते हैं टू स्टडी, एक तो हम बोलेंगे टू स्टडी, ठीक है, और दूसरा हम बोलेंगे इसमें, एक सेकंड में यहाँ पे आपको बता देती हूँ, ग्राफी जो है इसको एक तो हम बोलेंगे टू स्टडी, ठीक है, स्टडी करने को, टू डिस्क्राइब, ठीक है, और टू राइट। आप सिर्फ ये नहीं लिखेंगे कि ग्राफी जो है वर्ड इसको, इसका मीनिंग टू स्टडी है, आप तीनों जो मीनिंग है वो तीनों कंप्लीट लिखेंगे, to study, to describe, to write. मतलब हम चीज़ों को स्टडी भी करते हैं, उनको डिस्क्राइब भी करते हैं, देन उसके बाद लिखते भी हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, ये जो, अ, Geography ग्रीक वर्ड है ये उसका मीनिंग है, ठीक है। Geo means earth and graphy means to study, to, uh, write, ठीक है, एंड टू डिस्क्राइब, ठीक है। तो अगर इस कंप्लीट जियो एंड ग्राफी का मीनिंग हम देखें तो वो अर्थ स्टडी आता है, हम अर्थ की स्टडी को बोलते हैं, हम अर्थ की डिस्क्रिप्शन को बोलते हैं, एंड अर्थ राइटिंग, जो चीज़ें हम डिस्क्राइब करते हैं, जो चीज़ें हम स्टडी करते हैं, हम उनको बाद में लिखते भी हैं, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, Geography, ठीक है। तो जो टर्म Geography है, सबसे पहले ये जो टर्म यूज़ किए थी, ये की थी इराटोस्टीन ने। इराटोस्टीन एक मैथमेटिशियन है, एक एस्ट्रोनॉमर है, ठीक है, और ये ग्रीक स्कॉलर हैं, ठीक है। इन्होंने सबसे पहले टर्म Geography को यूज़ किया था, इसलिए इनको फादर ऑफ Geography भी कहते हैं। सिर्फ यूज़ किया था टर्म इसलिए नहीं, बेसिकली इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है Geography फील्ड के अंदर, ठीक है, इनका मेजर कंट्रीब्यूशन रहा है Geography फील्ड के अंदर, इसलिए इनको फादर ऑफ Geography भी कहते हैं। तो अगर आपको कोई पूछे फादर ऑफ Geography कौन है, तो आप क्या बताओगे बच्चे, वो आप बताओगे इराटोस्टीन, जो कि एक ग्रीक स्कॉलर है, एक मैथमेटिशियन है, एक एस्ट्रोनॉमर है, ठीक है।
तो सिंपल वे में अगर हम एक सिंपल फॉर्म, मतलब अगर आप छोटी क्लासेस, लो स्टैंडर्ड स्टूडेंट्स जो हैं अगर आप उनको बताएंगे तो आप Geography का मीनिंग, इससे पहले आप इलेवन ट्वेल्थ में भी यही पढ़ते आए हैं, सिंपल जो इसका मीनिंग है वो यही है, डिस्क्रिप्शन ऑफ द अर्थ। लेकिन अगर हम डिटेल में देखेंगे तो वो हम डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, ठीक है। तो सिंपल मीनिंग क्या हो गया इसका, description of the earth surface, ठीक है। यहाँ पे अर्थ सरफेस लिखेंगे आप, ठीक है, क्योंकि हम अर्थ की सरफेस की डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं Geography के अंदर, ओके। उसके बाद, उसके बाद देखिए अर्थ की बात करें तो हमें पता है कि अर्थ हमारा क्या है, होम है, ओके, वेट, ओके। तो अर्थ हमारा क्या है, होम है, क्योंकि हम यहाँ पे रह रहे हैं, जहाँ पे हम रहते हैं वो हमारा घर होता है। तो यहाँ पे जो है अगर हम अपने होम की बात करें, अपने अर्थ की बात करें, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे क्रिएचर्स हैं, बिग भी हैं, स्मॉल भी हैं, जो अर्थ पे रह रहे हैं। एक ह्यूमन बींग्स ही नहीं रहते यहाँ पे, एनिमल्स भी रहते हैं, यहाँ पे छोटे छोटे बैक्टीरियाज भी रहते हैं, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी रहते हैं यहाँ पे, जिंदा अर्थ पे रहते हैं, उनका भी ये घर है, है ना। तो अर्थ की सरफेस की अगर बात करें तो ये यूनिफॉर्म नहीं है, मतलब एक जैसी नहीं है, हमें कहीं पे भी सिमिलरिटी देखने को नहीं मिलती। हम या यूँ कहें कि हम जहाँ पे रह रहे हैं, जो चीज़ें जहाँ पे हम रह रहे हैं वही चीज़ें आप दूसरी जगह पे देख रहे हो तो एक जैसी सिमिलरिटी आपको दिखेगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारी अर्थ का जो सरफेस है ये यूनिफॉर्म नहीं है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी वेरिएशंस हैं। अब वो जो वेरिएशंस है वो वेरिएशन किस चीज़ में है, एक तो उसके फिजिकल फीचर्स में वेरिएशंस हैं। You know physical features क्या होते हैं, जो नेचुरल फीचर्स होते हैं उनको हम फिजिकल फीचर्स बोलते हैं, जो नेचुरली अकर हैं, जैसे माउंटेन्स आ गया, हिल्स आ गई, वैलीज आ गई, प्लेन्स आ गए, प्लेट्यूज आ गए, ओशंस आ गए, लेक्स आ गए, डेजर्ट्स आ गए, ठीक है। ये हमारे क्या है, ये हमारे फिजिकल फीचर्स हैं, नेचुरल फीचर्स हैं। इनमें हम देखते हैं तो ग्रेट वेरिएशंस देखने को मिलती है। आप देखिए हर जगह पे आपको माउंटेन्स नहीं दिखेंगे, हर जगह पे आपको हिल्स नहीं दिखेंगी, हर जगह पे आपको वैलीज नहीं दिखेंगी, हर जगह पे आपको plains, plateaus, ocean, lake, desert नहीं दिखेंगे। कहीं पे आपको माउंटेन दिख रहे हैं, कहीं पे आपको प्लेन्स दिख रहे हैं, कहीं पे आपको वैलीज दिख रही हैं, कहीं पे आपको हिल्स दिख रही हैं, कहीं पे आपको प्लेट्यूज दिख रहे हैं, कहीं पे आप ओशंस देख रहे हैं, कहीं पे आप लेक्स देख रहे हैं, कहीं पे आप डेजर्ट देख रहे हैं। इस तरह से आप ग्रेट वेरिएशंस देखने को मिलती हैं अर्थ की सरफेस पे। इसलिए हम कहते हैं कि जो हमारा अर्थ का सरफेस है वो यूनिफॉर्म नहीं है, ओके। उसके बाद देखिए सिर्फ फिजिकल फीचर्स में ही वेरिएशंस नहीं आते हैं बच्चे, इसमें वेरिएशंस जो हम देखते हैं वो सोशल और कल्चरल फीचर्स में भी देखने को मिलती हैं। ये सोशल और कल्चरल फीचर्स वो फीचर्स हैं जिनको ह्यूमंस क्रिएट करते हैं, जिनको हम खुद बनाते हैं, ठीक है। फिजिकल फीचर्स तो हो गए जो नेचुरली हैं, क्योंकि माउंटेन को मैन थोड़ा ना बनाएगा, माउंटेन जो है ये नेचुरली आकर है, ठीक है।
अब इनमें तो वेरिएशंस हैं फिजिकल फीचर्स में, इसके अलावा सोशियो, सोशल कल्चरल फीचर्स में भी वेरिएशंस देखने को मिलते हैं, जैसे village, cities, roads, railways, ports, markets, ठीक है, अदर एलिमेंट जितने भी जो कि ह्यूमन बींग्स क्रिएट कर रहा है, इन सब में भी वेरिएशंस देखने को मिलते हैं। आप देखिए, आप देखेंगे कि कहीं पे आपको विलेज दिख रहे हैं, कहीं पे आपको सिटीज़ दिख रही हैं, कहीं पे आपको रोड्स दिख रही हैं, कहीं पे आपको रेलवेज देखने को मिल रहे हैं, कहीं पे पोर्ट्स, कहीं पे मार्केट, हर जगह पे मतलब अलग-अलग चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो ये ग्रेट वेरिएशंस हैं, ठीक है। तो इसलिए मतलब अब ह्यूमन बींग्स जो चीज़ें क्रिएट कर रहा है उससे क्या हो रहा है, उससे उसके कल्चरल डेवलपमेंट हो रही है, ठीक है। आज के टाइम पे तो ह्यूमंस ने बहुत सारी चीज़ें क्रिएट की है, हम नेक्स्ट हम देखेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होता है, कल्चरल डेवलपमेंट होती है। तो अभी आपको ये चीज़ समझ में आया कि हमारा अर्थ का जो सरफेस है ये यूनिफॉर्म नहीं है, इसमें बहुत सारे वेरिएशंस हैं, फिजिकल फीचर्स को लेके भी, सोशल और कल्चरल फीचर्स को लेके भी। और अर्थ के सरफेस पे इन सभी physical features, social, cultural features की जो हम स्टडी करते हैं, इसी को हम Geography कहते हैं। अब आपको समझ में आया कि डिस्क्रिप्शन का कंप्लीट मीनिंग क्या हो गया कि हम physical features, social, cultural features की जब हम इनको एक्सप्लेन करते हैं, इनको डिस्क्राइब करते हैं, इनकी स्टडी करते हैं, इसको हम Geography कहते हैं। तो बात करें अगर हम अर्ली कॉन्सेप्ट की, क्योंकि Geography का जो एक मीनिंग है, मतलब एक कंप्लीट जो हम मीनिंग पढ़ते हैं, ऐसा नहीं कि इसमें चेंजेस नहीं आती, टाइम के साथ साथ इसमें चेंजेस आते रहते हैं, इसका डेफिनेशन चेंज होता रहता है टाइम के साथ साथ, ठीक है। अब पहले टाइम पे जो हम पढ़ते थे कि Geography क्या है, पहले हम अर्ली कॉन्सेप्ट का थोड़ा सा देख लेते हैं कि वो क्या होता है, ठीक है। अर्ली कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग अगर Geography को देखा जाए तो उस टाइम पे Geography जो है पूरा का पूरा डिस्क्रिप्टिव नेचर का होता था, मतलब चीज़ों को जस्ट हम डिस्क्राइब ही करते थे, ठीक है। अब बहुत सारी मतलब प्लेसेस की अगर हम बात करें, जैसे आ, मैं आपको अभी बताई थी कि फिजिकल फीचर्स होते हैं, सोशल कल्चरल फीचर्स होते हैं, इनको पहले टाइम पे सिर्फ डिस्क्राइब किया जाता था। मतलब मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दूँ, अगर हम नेक्स्ट जो हमारा सेकंड यूनिट होगा उसमें जो फर्स्ट सब यूनिट है वो अर्ली कॉन्सेप्ट का ही एग्जांपल रहेगा, जिसमें पहले टाइम पे जितने भी जियोग्राफर्स थे वो जो भी चीज़ मतलब जिस चीज़ की भी वो स्टडी करते थे वो जस्ट वहाँ पे इमेजिन करके ही बता देते थे कि ये चीज़ ऐसे है, ये चीज़ ऐसे है। जैसे उन्होंने बताया स्टार्टिंग में ही कि हमारा सन कैसे बना हुआ है, हमारी अर्थ कैसे बनी हुई है, हमारा यूनिवर्स कैसे बना हुआ है, हमारा मून कैसे बना हुआ है। तो वो जस्ट उनका एक इमेजिनेशन होता था, वो जस्ट इमेजिन करते थे कि ये चीज़ ऐसे रही होगी, ऐसे रही होगी, ठीक है। तो उसको डिस्क्रिप्टिव कह दिया, मतलब उसका कोई प्रूफ नहीं है, उसके पीछे उन्होंने कोई रीज़न नहीं बताया, उसके पीछे उन्होंने कोई काज नहीं बताया, कोई इफेक्ट नहीं बताया, कोई आ, उनका कोरिलेशन नहीं बताया उन चीज़ों का कि ये एक दूसरे के साथ भी क्या इनका कोई इंटरेक्शन है, इनका कोई कोरिलेशन है, ये चीज़ें उन्होंने नहीं बताई। उन्होंने जस्ट जैसे अगर हम हैं तो हम अगर कोई भी चीज़ हमारे माइंड में कोई आइडिया आएगा, हम उस आइडिया को एक्सप्रेस करेंगे ना, हमारा वो आइडिया हमारी जस्ट एक इमेजिनेशन होगी, कोई हमारे पास प्रूफ नहीं है। तो उस अर्ली कॉन्सेप्ट में ऐसे होता था, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव नेचर का होता था Geography, उसमें कोई रीज़न, कोई प्रूफ, मीन साइंटिफिक बेस्ड कुछ भी नहीं था, कोई एम्पेरिकल डाटा का यूज़ नहीं किया जाता था तब, ठीक है। तो अर्ली कॉन्सेप्ट ये था। अर्ली कॉन्सेप्ट के भी कुछ एग्जाम्पल्स हम यूनिट सेकंड में कुछ थ्योरीज हैं वो हम कवर करेंगे, उसमें आपको डिटेल में पता चल जाएगा अच्छे से कि अर्ली कॉन्सेप्ट का एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। तो उसके बाद अगर हम मॉडर्न कंसेप्ट की बात करें तो ये इंपॉर्टेंट है, मॉडर्न कंसेप्ट आपको अच्छे से समझना है। मॉडर्न कंसेप्ट जो है नाइनटीन सेंचुरी के बाद का है, ठीक है। इसमें बहुत सारे साइंटिफिक एक्सप्लोरर्स जो हैं, ठीक है, एक्सप्लोरर्स कौन होते हैं, कौन लोग होते हैं जो न्यू, मतलब कोई भी अगर चीज़ है, अगर किसी चीज़ की स्टडी करनी है, उस चीज़ के जितने भी उसके रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं, सभी फैक्ट्स को फाइंड आउट करना, उसको हम एक्सप्लोरर्स कहते हैं। मतलब एक्सप्लोर करना, नॉलेज, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को स्टडी करना, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स के बारे में जानना। तो नाइनटीन सेंचुरी के बाद क्या हुआ, नाइनटीन सेंचुरी के दौरान क्या हुआ कि जितने भी साइंटिफिक एक्सप्लोरर्स थे उन्होंने स्टडी करना शुरू कर दिया। ग्रेट नेचुरलिस्ट जो थे, मतलब नेचुरलिस्ट हो गए जो नेचर की स्टडी करते हैं, स्पेशली प्लांट्स और एनिमल्स की, उन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी पे फोकस किया अर्थ की सरफेस को लेके, ठीक है। तो साइंटिफिक एक्सप्लोरर जो भी थे, मतलब उन्होंने क्या किया, अर्थ की सरफेस की जिन जिन चीज़ों की स्टडी की उन्होंने उसके रिलेटेड सारे फैक्ट्स को ढूंढ निकाला, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो गया, नॉलेज ऐड होती गई, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज होती गई, ज़्यादा से ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होती गई चीज़ों के बारे में, ठीक है। और उन्होंने नेचुरल, फिजिकल और ह्यूमन फिनोमिना के डिस्ट्रीब्यूशन को भी अच्छे से क्या किया, स्टडी किया, ठीक है। ये मॉडर्न कंसेप्ट में आता है, ठीक है। तो मीन्स मॉडर्न कंसेप्ट का मतलब ये है इसमें साइंटिफिक बेस्ड चीज़ों को स्टडी किया जाता है, ठीक है। कोई भी चीज़ है, अगर उस चीज़ को स्टडी किया जा रहा है तो उसके पीछे काज भी बता रहे हैं, उसके पीछे रीज़न भी बता रहे हैं, अगर है तो क्यों है, ठीक है। जैसे what, why, where, ये हम Geography के नेचर में करेंगे कि Geography में कोई भी चीज़ हम पढ़ते हैं तो पहले पढ़ते हैं कि ये क्या है, है ना, क्यों है, वाई, और कहाँ पे है, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन लोकेशन भी हम पढ़ते हैं, अर्थ की सरफेस पे कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ पे हैं, क्यों है वहाँ पे, कैसे उनका फॉर्मेशन हुआ, ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ते हैं। तो मॉडर्न कंसेप्ट में इन सभी चीज़ों को स्टडी किया जाता है, ठीक है। तो आज के टाइम की अगर हम बात करें टुडे, तो Geography जो है ये सिर्फ सरफेस फीचर्स को ही एक्सप्लेन नहीं करता, मतलब सिर्फ हम ये कहें कि अर्थ की सरफेस के फीचर्स को ही एक्सप्लेन करता है, नहीं, ये उनकी इन्वेस्टिगेशन भी करता है, इन्वेस्टिगेट भी करता है, मतलब सभी की सभी चीज़ों को, आ, उनके बारे में जो भी चीज़ें हैं उनको, आ, उनके बारे में जानना, सभी फैक्ट्स को, आ, मतलब उनकी नॉलेज गेन करना, उनका ये भी करते हैं हम Geography के अंदर। और कोरिलेट, ठीक है, चीज़ों को जब हम स्टडी करते हैं, उनके न्यू न्यू फैक्ट्स को फाइंड आउट करते हैं, तो उनके बीच के रिलेशन को भी हम पढ़ते हैं कि ये कैसे रिलेट कर रही हैं, ठीक है। जैसे हमारा अर्थ का इंटीरियर जो है वो सरफेस के साथ टोटली रिलेट करता है, ठीक है। हमारा एटमॉस्फेयर जो है उसका रिलेशन है हमारे अर्थ के सरफेस के साथ, तो ये रिलेट कैसे करते हैं एक दूसरे के साथ, वो भी हम पढ़ते हैं। Then organises, आज हम चीज़ों को ऑर्गेनाइज भी करते हैं। देखिए ना, मतलब कोई भी अर्थ के सरफेस की जो स्टडी की गई है उनको एक ऑर्डरली मैनर में, एक सीक्वेंस में उनको अरेंज भी किया गया है। जैसे मैं आपको बताऊँ, माउंटेन्स की अगर बात करें तो ऐसे अरेंज किए गए कि वर्ल्ड में सबसे ऊंचे माउंटेन्स कौन से, जैसे हिमालय से, ठीक है, उनकी हाइट ज़्यादा है। वर्ल्ड में लार्जेस्ट माउंटेन्स कौन से हैं, ठीक है, वर्ल्ड में लोवेस्ट पॉइंट कौन सा है, डीपेस्ट पॉइंट कौन सा है, हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, ठीक है, प्लेन्स की बात करें लार्ज प्लेन्स कौन से हैं, ठीक है। तो इस तरह से उनको एक मतलब सीक्वेंस में ऑर्गेनाइज भी किया जाता है। देन उस उसके वो रेशनलाइज भी किया जाता है। रेशनलाइज कहते हैं बच्चे की अर्थ के सरफेस के जो भी फिनोमिना होते हैं, जब हम उनको स्टडी करते हैं, उनकी इन्वेस्टिगेशन करते हैं, उनको उनके कोरिलेशन को बताते हैं, उनको ऑर्गेनाइज करते हैं, देन उस उनको रे, उनको रेशनलाइज भी करते हैं, मतलब उनके पीछे रीज़न भी बताते हैं कि ये चीज़ क्यों है। जैसे हिमालयाज आज यहाँ पे बने हुए हैं तो हमारे हमारे हिमालयाज यहाँ पे क्यों बने हुए हैं, है ना, हमारे हिमालयाज का फॉर्मेशन क्यों हुआ, कैसे हुआ, तो रीज़न भी हम जानते हैं। रेशनलाइज हम कहते हैं कि जिसके पीछे हम काज इफेक्ट को बताते हैं, रीजंस को बताते हैं, ठीक है। तो इसको हम Geography कहते हैं। तो अब आपको समझ में आया कि Geography क्या है, ठीक है। चीज़ों को सिर्फ सरफेस के फीचर्स को ही एक्सप्लेन नहीं करता है, उनकी इन्वेस्टिगेशन भी होती है, उनकी कोरिलेशन भी बताते हैं, उनके उनको ऑर्गेनाइज भी किया जाता है, उनके पीछे काज इफेक्ट रिलेशन भी बताते हैं। इसको हम Geography कहते हैं, ठीक है। तो आज के टाइम पे Geography सिर्फ डिस्क्रिप्टिव ही नहीं है, एनालिटिकल स्टडी को भी Geography कहते हैं। मतलब सिर्फ चीज़ों को डिस्क्राइब ही नहीं किया जाता, उनको एनालाइज भी किया जाता है चीज़ों को, ठीक है। अर्थ के सरफेस के अगर फिजिकल फीचर्स को डिस्क्राइब किया गया है तो उसको एनालाइज भी किया जाता है आज के टाइम पे। इसीलिए टाइम के साथ साथ Geography का डेफिनेशन चेंज होता जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी जियोग्राफर्स हैं वो मतलब सबसे ज़्यादा जो आज के टाइम पे जो बात की जाती है, कोई भी आ, मतलब न्यू चीज़ जो भी वो स्टडी करते हैं उसके पीछे वो कॉजेटिव रिलेशनशिप को भी बताते हैं कि इसके पीछे रीज़न क्या है। वो उस फिनोमिना के काजेज़ को भी बताते हैं, ठीक है, उस फिनोमिना का इफ़ेक्ट भी बताते हैं। तो कहने का मतलब काज इफ़ेक्ट अप्रोच जो है वो Geography में उसके थ्रू स्टडी किया जाता है। चीज़ों के बारे में पहले तो उसका रीज़न बताना, फिर उसका इफ़ेक्ट बताना, उसका रिलेशन अदर चीज़ों अदर फिनोमिना के साथ बताना, इस सबको हम डिटेल में क्या कहते हैं, ये क्या है, ये Geography है। तो आज आपको Geography का डिटेल में मीनिंग समझ में आया होगा। तो अभी हम डिफरेंट डेफिनेशंस देखते हैं अलग अलग स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग, ठीक है, अलग अलग जियोग्राफर्स के अकॉर्डिंग कि उनका क्या क्या मानना है कि Geography क्या है। आप कोई सी भी डेफिनेशन रख सकते हैं, आप थ्री या फोर डेफिनेशंस भी कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में डेफिनेशन देना बहुत ज़रूरी होता है। आपको फर्स्ट सब यूनिट से आता है क्वेश्चन, मोस्टली पूछा जाता है meaning, definition, nature of Geography क्या है, लॉन्ग में भी, लॉन्ग आंसर में भी पूछते हैं। तो जब आप मीनिंग देंगे तो आप डेफिनेशंस भी देंगे। तो डेफिनेशन जो मैंने लिखी इसके अलावा भी बहुत सारे स्कॉलर्स ने डिफाइन किया गया, आप कोई भी डेफिनेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो डेफिनेशन में सबसे पहले हम टॉलमी के बारे में बात करते हैं। टॉलमी एक ग्रीक स्कॉलर थे, ठीक है, इनके बारे में बात करते हैं।
तो टॉलमी ने Geography को कैसे डिफाइन किया है वो देखते हैं। टॉलमी के अकॉर्डिंग Geography ये है कि ये कहते हैं कि Geography जो है ये हमें प्रोवाइड करता है होल अर्थ का एक व्यू, ठीक है। मैप मतलब किसके थ्रू, मैपिंग और लोकेशन ऑफ प्लेसेस के थ्रू, क्योंकि टॉलमी का ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन रहा है वो मैपिंग में रहा है, तो उन्होंने Geography को भी उसी वे में डिफाइन कर दिया कि हम जब होल अर्थ की मैपिंग करते हैं, प्लेसेस की लोकेशन को फाइंड आउट करते हैं, तो वो जो हम पूरा एक मैपिंग करके प्लेसेस को बताते हैं कि कौन सी जगह कहाँ पे है, कौन सा फिनोमिना कहाँ पे है, उसको हम क्या कहते हैं, Geography कहते हैं, ठीक है। उसके बाद अकॉर्डिंग टू हॉल्ट जैन, जेनसन जो थे, इनके अकॉर्डिंग क्या था कि Geography क्या है। इन्होंने कहा कि Geography है study of variations in phenomena from place to place. इन्होंने कहा कि जब हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, हम देखते हैं वहाँ पे जितने भी फिनोमिना, फिनोमिना हैं वो वेरी कर रहे हैं, उनमें वेरिएशंस आ रही है, तो उन्हीं फिनोमिना को हम जब स्टडी करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, Geography कहते हैं, ठीक है। उसके बाद कार्ल रिटर के अकॉर्डिंग क्या है, उन्होंने कहा कि Geography जो है ये एक ऐसी साइंस है जिसमें हम ग्लोब और उसके फीचर्स को स्टडी करते हैं। ग्लोब हो गया हमारा अर्थ और उसके डिफरेंट फीचर्स को स्टडी करते हैं। अब इन्होंने ये मेंशन नहीं किया कि फिजिकल फीचर्स पे फोकस किया जाता है या सोशल कल्चरल फीचर्स पे, इन्होंने जस्ट यही डेफिनेशन दिया कि ग्लोब और उसके फीचर्स को लेके जब स्टडी करते हैं उसको हम Geography कहते हैं, ठीक है। उसके बाद मैकनी जो थे उन्होंने Geography को कैसे डिफाइन किया वो देखते हैं। उन्होंने कहा कि Geography जो है ये हम स्टडी ऑफ अर्थ को बोलते हैं, जिसको हम होम ऑफ मैन भी कहते हैं। मतलब जो हमारा घर है, जब हम इसकी स्टडी करते हैं, स्टडी ऑफ अर्थ को ही Geography कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हार्टशोर्न जो थे उनके अकॉर्डिंग Geography का क्या डेफिनेशन रहा है वो भी देख लेते हैं। जो उन्होंने कहा कि Geography जो है ये हमें प्रोवाइड करता है accurate orderly rational description and interpretation of the earth surface features. ये कंप्लीट डेफिनेशन इन्होंने दिया है। देखिए इनका डेफिनेशन पूरा कंप्लीट है। इन्होंने कहा कि जब भी हम अर्थ की सरफेस के फीचर्स की बात करते हैं, ठीक है, जब हम उन, उन फीचर्स को स्टडी करते हैं, उनको हम मतलब एक एक्यूरेट ऑर्डरली मतलब हम जब उनको पढ़ते हैं, रेशनल उनके पीछे रीज़न जानते हैं, डिस्क्रिप्शन हम उनको डिस्क्राइब करते हैं और इंटरप्रिटेशन हम उनके बारे में न्यू न्यू फैक्ट्स को जब फाइंड आउट करते हैं तो उन उसी को हम क्या कहते हैं, ये क्या है, ये Geography है। तो इनका डेफिनेशन जो है अदर डेफिनेशन से अगर देखा जाए तो इनका डेफिनेशन एक कंप्लीट मतलब कंप्लीट Geography को डिफाइन करता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक कि Geography क्या है और अलग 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 स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग उन्होंने Geography को कैसे डिफाइन किया। ये जस्ट आपने डेफिनेशंस इसी तरह से लिखना है, डेफिनेशंस को चेंज नहीं करना है, जैसे इन्होंने बोला है वैसे ही करना है, ठीक है।
तो आज के टाइम पे आपको समझ में आ गया होगा कि Geography जो है ये कितना वास्ट सब्जेक्ट है, क्योंकि इसमें हम सिंपल एक चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करते हैं। जैसे पहले टाइम पे फिजिकल फीचर्स आए, जैसे आहिस्ता आहिस्ता जैसे टाइम चेंज होता गया तो हम ह्यूमन बींग्स भी तो अर्थ की सरफेस पे रह रहे, हमारा भी इंटरेक्शन होगा हमारे इन्वायरमेंट के साथ। तो जब हम अपना मतलब हमारा क्या रिलेशन है हमारे नेचर के साथ, तो जब हम उसको स्टडी करते हैं तो वो भी Geography के अंदर ही लाया जाता है। अभी हम नेक्स्ट जब स्कोप कर, करेंगे उसमें डिफरेंट ब्रांचेस को मैं आपको बताऊंगी, उसमें आपको अच्छे से और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आज आपको I think detail में मीनिंग इसका अच्छे से समझ में आया होगा। सो आज का हमारा यही लेक्चर था। Thank you so much.